नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। Ayodhya में राम जन्मभूमि की सुरक्षा में बड़ा बदलाव किया गया है। अब इसकी सुरक्षा की कमान एसएसएफ के हाथों में होगी, जिसका गठन यूपी सरकार ने हाल ही में किया है। इस फोर्स को यूपी पुलिस और पीएसी के सर्वश्रेष्ठ जवानों को चुनकर बनाया गया है, जिन्हें विशेष सुरक्षा के लिए ट्रेनिंग दी गई है। सुरक्षा की कमान संभालने के लिए एसएसएफ की बटालियन Ayodhya पहुंच चुकी है। हालांकि अभी उनकी एक सप्ताह की स्पेशल ट्रेनिंग होगी। इस दौरान उन्हें सुरक्षा चुनौती और उससे निपटने को लेकर जानकारी दी जाएगी। आधुनिक कृषि के कारण पैदा हुई पर्यावरणीय चुनौतियों से जूझ रही दुनिया को राहत देने के लिए वैज्ञानिकों ने एक नया समाधान खोज निकाला है। हालांकि ये तरीका अभी बड़े पैमाने पर इस्तेमाल नहीं किया जा रहा, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि जल्द ही पूरी दुनिया के किसान पर्यावरण को बेहतर बनाने और पैदावार को बढ़ाकर अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए इस तरीके का इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे। दरअसल वैज्ञानिकों ने नई तरह की खेती तकनीक विद्युत बागवानी की दिशा में कई प्रयोग किए हैं। कई देशों में शोधकर्ता पर्यावरणीय असर को कम करते हुए कृषि पद्धतियों में क्रांति लाने के लिए बिजली की क्षमता की खोज कर रहे हैं। कुछ लोग इसे चौथी कृषि क्रांति भी कह रहे हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच तनाव लगातार बढ़ता जा रहा है। अफगानिस्तान की तालिबान सरकार ने तोरखम बॉर्डर को बंद करने के पाकिस्तान के फैसले की आलोचना की है। अफगानिस्तान विदेश मंत्रालय ने आरोप लगाया है कि पाकिस्तान ने तोरखम गेट बंद कर दिया और एक सुरक्षा चौकी की मरम्मत कर रहे अफगान सुरक्षा बलों पर फायरिंग की। दरअसल तालिबान सरकार पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर पर अपनी तरफ बंकर का निर्माण करा रही है। पाकिस्तान ने इस पर आपत्ति दर्ज कराई थी। इतना ही नहीं, पाकिस्तानी सेना ने जब निर्माण बंद करने के लिए कहा तो दोनों देशों के जवान आमने सामने आ गए। इस दौरान फायरिंग भी हुई। कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun kharge ने महंगाई, बेरोजगारी और कथित भ्रष्टाचारी के मुद्दों को लेकर मोदी सरकार पर निशाना साधा और कहा कि G20 शिखर सम्मेलन के समापन के बाद अब मोदी सरकार को घरेलू मुद्दों पर ध्यान देना चाहिए। उन्होंने यह दावा भी किया है कि जनता ने सरकार की विदाई का रास्ता बनाना शुरू कर दिया है। भारत की अध्यक्षता में G20 के नेताओं का दो दिवसीय शिखर सम्मेलन रविवार को यहाँ संपन्न हुआ। G20 के सफल आयोजन के बाद विदेशी मीडिया ने भारत की जमकर तारीफ की। ग्लोबल टाइम्स के मुताबिक इस कार्यक्रम के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी को मजबूती मिलेगी। अंतर्राष्ट्रीय मीडिया ने G20 शिखर सम्मेलन के सफल आयोजन के लिए भारत की सराहना की है और इसके नतीजे की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कूटनीतिक जीत बताया है, जो वैश्विक मंच पर देश का प्रभाव बढ़ाने पर जोर दे रहे हैं। भारत ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका और इंडोनेशिया जैसे उभरती अर्थव्यवस्थाओं के साथ व्यापक वार्ताओं की एक सीरीज के माध्यम से विवादास्पद यूक्रेन युद्ध पर G20 देशों के बीच अप्रत्याशित आम सहमति बनने में कामयाब रहा। भारत ने G20 समिट के सफल आयोजन से जहां दुनिया में अपनी कूटनीति का लोहा मनवाया है, वहीं इस भव्य आयोजन का गवाह बना भारत मंडपम अब लोगों के लिए कौतूहल का विषय बन गया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक भारत मंडपम आईटीपीओ यानी इंडिया ट्रेड प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन का हो हिस्सा होगा। आईटीपीओ ही सालों के प्रगति मैदान का पूरा जिम्मा संभालता रहा है, इसलिए जिस तरह के इवेंट आईटीपीओ पहले प्रगति मैदान में करता था, उसी तरह के काम अब भारत मंडपम में होंगे।
सनातन धर्म के मुद्दे पर तमिलनाडु बीजेपी अध्यक्ष के अन्नामलाई ने सोमवार को विरोध प्रदर्शन किया, लेकिन साथ ही कहा कि अगर कोई संत किसी के सिर की कीमत लगाता है तो वह फर्जी संत है और सनातन का पालन नहीं कर रहा है। अन्नामलाई ने संत की निंदा की और पूछा कि उन्हें बाहर से धन कौन दे रहा है। वहीं अन्नामलाई के बयान की क्लिप शेयर करते हुए कांग्रेस सांसद कीर्ति चिदम्बरम ने तंज कसते हुए कहा कि तो फिर आपकी बुलडोजर सरकार संत को गिरफ्तार क्यों नहीं करती है। विनाशकारी भूकंप के शिकार हुए अफ्रीकी देश मोरक्को में राहत और बचाव अभियान गति पकड़ गया है। स्पेन, कतर, ब्रिटेन, इजरायल और यूएई की सहभागिता वाले अभियान में दूरदराज के इलाकों में बचाव दल पहुंचने लगे हैं। शुक्रवार रात आई भूकंप में मरने वालों की संख्या बढ़कर दो हज़ार आठ सौ बासठ हो गई है, जबकि दो हज़ार पाँच सौ बासठ लोग घायल हैं। भूकंप से सबसे ज्यादा नुकसान हाई एटलस पर्वत की घाटियों में बसे गांवों को हुआ है। चंद्रमा पर एक सफल मिशन के बाद भारतीय वैज्ञानिक अब समुद्रयान परियोजना के तहत कोबाल्ट, निकेल और मैंगनीज जैसे कीमती धातुओं और खनिजों की तलाश के लिए तीन लोगों को स्वदेशी रूप से निर्मित पनडुब्बी में 6000 मीटर पानी के नीचे भेजने की तैयारी कर रहे हैं। मत्स्य 6000 नामक पनडुब्बी, जो लगभग दो वर्षों से बन रही है, 2024 की शुरुआत में चेन्नई तट के पास बंगाल की खाड़ी में अपना पहला समुद्री परीक्षण करेगी। जून 2023 में उत्तरी अटलांटिक महासागर में पर्यटकों को ले जाते समय टाइटन के फटने के बाद वैज्ञानिक इसके डिजाइन पर बारीकी से नजर रख रहे हैं। इंडिया या भारत नाम विवाद पर पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने एक बार फिर प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने सोमवार को एक प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए इस मुद्दे का हवाला देते हुए केंद्र सरकार को निशाने पर लिया। सीएम ममता बनर्जी ने कहा कि हमें भारत नाम पर कोई ऐतराज नहीं, लेकिन संविधान में बिना संशोधन के इंडिया को हटाना असंवैधानिक और गलत होगा। दो अक्टूबर को हम प्रार्थना करने के लिए राजघाट जा सकते हैं, कोई हमें नहीं रोक सकता। इसी के साथ इसी के साथ सीएम ममता ने कहा कि दिल्ली पुलिस राजघाट पर जाने के लिए अनुमति देने वाली कौन होती है। केरल के कोझिकोड में दो मौतों के बाद स्वास्थ्य विभाग निपाह वायरस को लेकर अलर्ट मोड पर आ गया है। राज्य की स्वास्थ्य वीना जॉर्ज ने मंगलवार को एक उच्चस्तरीय बैठक बुलाई। दरअसल स्वास्थ्य अधिकारियों को इन मौतों के पीछे निपाह वायरस संक्रमण का संदेह है। राज्य की स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज की अध्यक्षता में हुई समीक्षा बैठक के बाद राज्य विभाग ने भी दो मौतों के मद्देनजर जिले में अलर्ट जारी किया है। G20 के लिए भारत आए ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक अपने पूरे दौरे में मीडिया के बीच चर्चा का विषय बने रहे। सोशल मीडिया पर उनके इस दौरे की फोटोज जबरदस्त वायरल हुई है। खुद ऋषि सुनक इन तस्वीरों में हिंदू धर्म के काफी नजदीक नजर आए। मंदिर दर्शन की उनकी तस्वीरों में भी उन्हें सभी नियम कायदों का सलीके से पालन करते देखा गया। सनातन के प्रति सुनक के इस श्रद्धा को लेकर अक्षरधाम मंदिर के निदेशक ने भी बयान दिया है। Ayodhya में श्री राम जन्मभूमि पर बन रहे दिव्य मंदिर में अगले वर्ष 22 जनवरी को होने वाले प्राण प्रतिष्ठा समारोह में देश भर के 150 पंथ संप्रदाय के धर्माचार्य शिरकत करेंगे। इन संप्रदायों के 2000 संतों को श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र आमंत्रित करेगा। प्राण प्रतिष्ठा के लिए Ayodhya के राम मंदिर के साथ ही पूरी दुनिया में दीपोत्सव का आयोजन होगा। मठ मंदिर और घर घर में दीपोत्सव मनेगा। राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का लाइव प्रसारण दिखाया जाएगा। पांच लाख गाँव में वीएचपी लाइव प्रसारण का इंतजाम करेगी।
कारोबारी Rober vadra ने कहा कि भारत द्वारा G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी करना गर्व का क्षण है। उन्होंने कहा कि अतीत में भी अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं और केंद्र की मोदी सरकार ने कांग्रेस पार्टी व नेहरू गांधी परिवार से सीखा है। उन्होंने कहा कि नेहरू गांधी परिवार ने देश के लिए अंतर्राष्ट्रीय समर्थन के लिए प्रयास किया था और आगे भी करते रहेंगे। उन्होंने कहा कि मैं G20 शिखर सम्मेलन के लिए आए सभी मेहमानों को बधाई देता हूँ, यह गर्व का क्षण है। Ayodhya मस्जिद के लिए भी धन संग्रह किया जा रहा। प्रचार प्रसार से दूर यह अभियान गत माह से चल रहा है और अगले माह तक चलेगा। इस परियोजना में करीब 300 करोड़ रुपए की जरूरत का अनुमान है। सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आने के तीन माह बाद मस्जिद के लिए राम जन्मभूमि परिसर से करीब 20 किलोमीटर दूर पांच एकड़ भूमि तो सुलभ हुई, किंतु Ayodhya विकास प्राधिकरण से मस्जिद के मानचित्र की स्वीकृति इस वर्ष के प्रारंभ में संभव हो सकी। इसके बाद मस्जिद बनाने के लिए गठित trust Indo Islamic cultural foundation को मस्जिद और उससे जुड़े प्रकल्पों के निर्माण के लिए धन की चिंता हुई। उत्तर प्रदेश के घोसी विधानसभा उपचुनाव में समाजवादी पार्टी की जीत पर आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह की प्रतिक्रिया सामने आई है। संजय सिंह ने कहा है कि इंडिया गठबंधन बनने के बाद घोसी उपचुनाव का जो रिजल्ट आया है यह बहुत बड़ी जीत है। उन्होंने कहा कि यह रिजल्ट इस बात का संकेत है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की विदाई होने वाली है। साथ ही इससे यह भी संकेत है कि इंडिया वाले जीतेंगे और अडानी वाले हारेंगे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और सऊदी अरब के crown prince Mohammed bin Salman bin Abdul Aziz Saud ने सोमवार शाम दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में मुलाकात की। बैठक को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति मुर्मू ने कहा कि मुझे विश्वास है कि आपकी रणनीतिक साझेदारी पर पीएम मोदी के साथ बैठक और G20 शिखर सम्मेलन में आपकी भागीदारी ने दोनों देशों के बीच संबंधों को और मजबूत किया है। हम उनकी देखभाल करने के लिए आपको धन्यवाद देते हैं। एशिया कप 2023 में सुपर चार में भारत और पाकिस्तान के बीच हुए मुकाबले में पाकिस्तान को 228 रनों से हार का सामना करना पड़ा। वहीं पाकिस्तान के खिलाफ हर एक मैच में शानदार पारी खेलने वाले विराट कोहली इस पारी के बाद काफी खुश दिखे और उन्होंने पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन में कहा कि मैं केएल के काफी खुश हूं। उन्होंने जिस तरह से वापसी की है वह शानदार है। यह पहली बार होगा जब हम दो दिन में दो वनडे खेलने वाले हैं। हालांकि यह मुश्किल नहीं है, मैंने 110 से ज़्यादा टेस्ट खेला है। हालांकि शारीरिक तौर पर कल के मैच के लिए मुझे तैयार रहना होगा। मेरी उम्र 35 की हो चुकी है, इसी कारण से मुझे अपनी बॉडी का खास ख्याल रखना होगा। ग्राउंड्समैन को मैं शुक्रिया कहना चाहूंगा। नई दिल्ली में G20 के दो दिवसीय शिखर सम्मेलन खत्म होने के बाद इसको लेकर सियासत तेज हो गई है। राजद प्रमुख लालू प्रसाद यादव ने इस देश के पैसे की बर्बादी बता दी। अब भाजपा ने लालू के इस बयान पर पलटवार किया है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश को श्रेष्ठ बनाने का काम कर रहे हैं और इसमें सभी लोगों का सहयोग होगा। जो भारत को श्रेष्ठ बनाना चाहते हैं वे सब लोग एक होंगे। लालू प्रसाद तो भारत विरोधी आदमी है, जदयू के लोगों ने उन्हें जेल भिजवा दिया था। यह उनको पता नहीं है क्या कि लालू किस तरह के आदमी हैं। बीजेपी इंडिया गठबंधन में पीएम उम्मीदवार को लेकर लगातार विपक्षी नेताओं को घेरती रही है। इस सवाल को इंडिया के नेता टालते हुए नजर आते हैं। वहीं नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू एक्स पर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह का वीडियो शेयर कर अपने स्टैंड का संकेत दे दी है। इस वीडियो में ललन सिंह नीतीश कुमार की जमकर तारीफ कर रहे हैं। साथ ही कहते नजर आ रहे हैं कि आप सभी ने एक ऐसा नेता इस देश को बिहार को दिया है जो बिहार का नेतृत्व तो कर रही है, इसके साथ आज पूरे देश का नेतृत्व करने के लिए खड़ा है।
क्लाइमेट सेंट्रल द्वारा बनाया क्लाइमेट शिफ्ट इंडेक्स इस बात की गणना करता है कि जलवायु में आता बदलाव दुनिया भर के अलग अलग स्थानों पर तापमान को कैसे प्रभावित कर रहा है। यदि सीएसआई का स्तर तीन या उससे ज्यादा है तो इसका मतलब है कि स्थानीय परिस्थितियां कम से कम तीन गुना अधिक प्रभावित हुई है। यदि उन्नीस सौ इक्यानवे से दो हज़ार बीस के औसत तापमान की तुलना करें तो बिहार और झारखंड में स्थिति सबसे ज्यादा खराब है। इस दौरान बिहार में तापमान सामान्य से एक दशमलव छह डिग्री सेल्सियस तो झारखंड में एक दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस ज्यादा दर्ज किया गया है। एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति और अरबपति उद्योगपति मुकेश अंबानी के लिए बड़ी खुशखबरी है। उनकी रिलायंस इंडस्ट्रीज की एक सब्सिडरी का वैल्यूएशन अब आठ लाख करोड़ रुपए के पार पहुंच गया है, जबकि रिलायंस इंडस्ट्रीज पहले ही देश की सबसे अधिक वैल्यूड कंपनी है। कंपनी ने बताया कि उसका रिटेल कारोबार देखने वाली subsidiary company Reliance Retail Ventures Limited में ग्लोबल इन्वेस्टमेंट कंपनी के के आर ने दो हजार उनहत्तर दशमलव पाँच शून्य करोड़ रुपए निवेश करेगी। इसके बाद रिलायंस रिटेल वेंचर्स में के के आर की हिस्सेदारी एक दशमलव एक सात प्रतिशत से बढ़कर एक दशमलव चार दो प्रतिशत हो जाएगी। G20 शिखर सम्मेलन समाप्त होते ही ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने भारत की यात्रा को महत्वपूर्ण बताया और अपनी दो दिवसीय यात्रा की कुछ झलकियां सोशल मीडिया पर साझा की है। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर वीडियो साझा करते हुए उन्होंने कहा कि G20 के लिए भारत की एक महत्वपूर्ण यात्रा विश्व मंच पर यूके के लिए योगदान है। हमने इसे कोविड के दौरान देखा और हमने पुतिन के यूक्रेन पर अवैध आक्रमण के विनाशकारी परिणाम देखे हैं, यूक्रेनी लोगों पर और वैश्विक ऊर्जा कीमतों में वृद्धि दोनों पर, लेकिन हम इनमें से किसी भ्रम में नहीं है। मुद्दों को अलगाव में हल नहीं किया जा सकता। पटना में तेरह जुलाई को बीजेपी के मार्च पर लाठीचार्ज को लेकर बिहार पुलिस के डीजीपी आरएस भट्टी से लेकर पटना के डीएम चंद्रशेखर सिंह तक की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। बीजेपी सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल की शिकायत पर लोकसभा की विशेषाधिकार समिति ने पहले ही डीजीपी डीएम समेत सात अधिकारियों को इक्कीस जुलाई को पेश होने का समन भेजा रखा है। अब राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने बिहार के मुख्य सचिव से इस मामले में चार सप्ताह के अंदर कार्रवाई रिपोर्ट मांग लिया है। युद्ध, अर्थव्यवस्था और कूटनीति के अलावा G20 देशों के राष्ट्राध्यक्षों ने स्वास्थ्य को लेकर भी भारत के नेतृत्व में आगे बढ़ने का निर्णय लिया है। इसे लेकर भारत के चर्चित मॉडल कोविन वेबसाइट, आयुष्मान भारत और ई संजीवनी को आदर्श माना है। आगामी दिनों में भारत इन सभी तकनीकों को G20 देशों के साथ न सिर्फ साझा करेगा बल्कि भारतीय संस्थान इसे लागू कराने में भी इन देशों का सहयोग करेंगे। इसके साथ साथ वैश्विक स्तर पर निम्न से लेकर विकसित देशों तक में डिजिटल मॉडल्स को ले जाने का काम विश्व स्वास्थ्य संगठन करेगा। भारत और सऊदी अरब ने सोमवार को भारत खाड़ी सहयोग परिषद मुक्त व्यापार समझौते वार्ता में तेजी लाने पर सहमति व्यक्त की ताकि दोनों देशों के बीच आर्थिक सहयोग को और मजबूत किया जा सके। सऊदी अरब विदेश मंत्रालय के सचिव औसाफ सईद ने सोमवार को कहा कि भारत सऊदी अरब भारत जीसीसीएफटीए वार्ता में तेजी लाने पर सहमत हुए हैं। दोनों पक्षों के बीच हमारे आर्थिक सहयोग को और मजबूत करने के लिए उत्प्रेरक के रूप में कार्य करेगा। उन्होंने फिनटेक क्षेत्र में सहयोग को मजबूत करने और स्थानीय मुद्राओं में व्यापार भी संभावनाएं तलाशने पर भी सहमति व्यक्त की। संसद भवन में काम करने वाले कर्मचारियों के लिए नई ड्रेस का खुलासा किया गया है। रिपोर्टों में दावा किया गया है कि इंडियन टच के साथ इस ड्रेस को बनाया गया है। नौकरशाहों को मैजेंटा या गहरे गुलाबी रंग की नेहरू जैकेट दी जाएगी। उनकी शर्ट भी कमल के फूल के डिजाइन के साथ गहरे गुलाबी रंग में होंगे। कर्मचारी खाकी रंग की पैंट पहनेंगे। दोनों सदनों में मार्शलों की पोशाक में भी बदलाव किया गया है। वे मणिपुरी पगड़ी पहनेंगे। संसद भवन के सुरक्षाकर्मी की पोशाक भी बदली जाएगी। सफारी सूट की जगह उन्हें सेना के तरह कैमो प्लेस ड्रेस दी जाएगी।
बिहार में डेंगू के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। बता दें कि अब तक राज्य में डेंगू के 1000 के करीब मामले पहुंच चुके हैं। ऐसे में इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग की ओर से सभी जिलों में विशेष अलर्ट जारी किया गया है। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत के द्वारा सभी जिलों के सिविल सर्जन, मेडिकल कॉलेज, अस्पताल अधीक्षकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर डेंगू को लेकर अपडेट लिया गया है और साथ ही कई दिशा निर्देश भी दिए गए हैं। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा मैट्रिक परीक्षा 2025 के लिए रजिस्ट्रेशन की तिथि को 18 सितंबर 2023 तक बढ़ा दिया गया है। यानी कि अब नौवीं कक्षा में पढ़ने वाले छात्र विस्तारित अवधि के दिनांक 18 सितंबर 2023 तक विद्यालयों के प्रधान द्वारा विलंब शुल्क के साथ अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। ऐसे में अगर इस ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और शुल्क जमा करने में किसी प्रकार की कोई परेशानी होती है तो सहायता के लिए हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो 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 तीन दो शून्य सात चार पर संपर्क कर सकते हैं। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुनू गोलू कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, मोहम्मद फहीम, अर्जुन राम, बाबूलाल मरांडी, जितेंद्र ठाकुर, मदन कुमार, अनवर करीम खान, नौशद अंसारी, दीपक कुमार। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में प्रसिद्ध मंदिर कौन सा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।